सारुक खान की फिल्म स्वधेश की खूबसूरत अवनेत्री गैत्री जोसी के निदन की खवर ने सबको चोका दिया है इटली में गैत्री अपने पती बिबे को बराएक के साथ अपनी लेंबरोगेनी कार से जा रही थी कई कारों ने एक साथ एक केमबर बैन को ओवर टेक करने की कोशिस की लेकिन तभी एक लगजरी कार केमबर बैन से जाकर टकरा गई और एक कमबर पलट गई उसकी चपेड में कई और कारे भी आ गई जानक था कि एक फरारी कार में आग लग गई जिसके बाद एक अंदर वैठे पती पतनी की जान चली गई एक अपल सुटजर लेंड का रहने वाला था इनी कारों के बीच गैत्री और विबे कोबराय की कार भी सामिल थी और उनकी कार भी इसके चपेड में आ गई इसके बाद ख़वार आई कि गैत्री उनके पती की मौत हो गई गैत्री ने अपने कैरियर में सिर्म एक ही फिल्म की तोईदेस की लेकिन इस फिल्म में उन्हें ऐसी पापलर्टी मिली आज तक लोग उने भूल नहीं पाते हैं इस एक्सिडेंट की ख़वर जैसे ही भारत में लगी लो लेकिन उनके बराबर में चल रहे जोड़े की कार में आग लग गई और उनकी मौत हो गई पहले ख़वर मिली कि गैत्री की कार में आग लग गई और उनके साथ अनुहनी हो गई गैत्री ने साल 2000 में फेमिना मिस इंडिया इंटरनेशनल का खेताव भी जीता था गैत्री का साथ इटली में रह रहे हैं वह 18 साल से भारत भी नहीं आई हैं वह विदेश में ही रह रहे हैं दोस्तों वीडियो को लाएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लो